Hello friends, I am Tanisha Gangrade and you are watching TG Agri. Friends, आज हम माइकोलॉजी सीरीज के लेक्चर वन में बात करने वाले हैं General Characteristics of Fungus के बारे में। तो इस वीडियो में सबसे पहले हम देखेंगे कि माइकोलॉजी क्या होता है और फंगस के कैरेक्टरिस्टिक्स को भी आज हम स्टडी करने वाले हैं। तो चलिए आज हम अपना वीडियो शुरू करते हैं। माइकोलॉजी, देखिए माइकोलॉजी दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है। अगर हम इसको ब्रेक डाउन करते हैं तो फर्स्ट आता है माइकस, है ना, एंड सेकेंड वर्ड आता है हमारा लॉगस। माइकस का क्या मतलब होता है? माइकस का मतलब होता है फंगस या फंजाई, और लॉगस का मतलब होता है स्टडी करना। तो माइकोलॉजी का क्या मतलब हुआ? Study of fungi is known as mycology. ठीक है, जब हमने प्लांट किंगडम का क्लासिफिकेशन देखा था तो हमने देखा था कि जो डिवीजन थैलोफाइटा में माइकोलॉजी को रखा गया है या फंगस की स्टडी हम डिवीजन थैलोफाइटा के अंडर करते हैं। तो ये अभी हमने देखा माइकोलॉजी। अब हम जो स्पेशली मेन बात करने वाले हैं इस वीडियो में, वो हम बात करेंगे General Characteristics of Fungus के बारे में। तो हम जानते हैं कि फंगस कैसे होते हैं, eukaryotic, achlorophyllous and unicellular multicellular organism होते हैं जो एसेक्सुअल या सेक्सुअल दोनों टाइप से रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला पॉइंट इसका होता है कि ये कैसे होते हैं, यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं। It means इनके पास membrane bound nucleus and other cytoplasmic organelles भी प्रेजेंट होंगे। ठीक है, सेकेंड पॉइंट आता है कि ये कैसे होते हैं, ये फिलामेंटस स्ट्रक्चर्स होते हैं, है ना, ये से फिलामेंट से मिलकर पूरा स्ट्रक्चर इनका बना होता है और इस फिलामेंट को हम बोलते हैं हाइफी, और सभी को अगर हम पूरे नेटवर्क ऑफ हाइफी की बात करें तो उसे हम कहते हैं माइसीलियम। ओके, तो इसको बहुत ही अच्छे से आगे की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, इसके बाद हम बात करते हैं कि इनका स्ट्रक्चर कैसा होता है। तो ये यूनिसेल्यूलर होते हैं और मल्टीसेल्यूलर भी होते हैं। यूनिसेल्यूलर का एग्जाम्पल है यीस्ट। ओके, उसके बाद अगर हम बात करते हैं कि इनकी सेल वॉल की, तो हम जानते हैं कि प्लांट में सेल वॉल कैसे बनी होती है, सेल्यूलोज से बनी होती है। पर वहीं पे अगर हम फंगस की बात करें या फंजाई की बात करें तो फंगाई की सेल वॉल कैसे बनी होती है, फंगाई की सेल वॉल बनी होती है काइटिन से। पर यहाँ पे क्या एक्सेप्शन है? Yes, exceptions are always and everywhere. तो यहाँ पे भी एक एक्सेप्शन है, जो ऊमाइसिटीज इसका जो बोल सकते हैं, जब हम इसका क्लासिफिकेशन या ऊमाइसिटीज इसका जो डिवीजन है, इसमें जो इसकी जो सेल वॉल बनी होती है वो सेल्यूलोज से ही बनी होती है। ठीक है, तो ये यहाँ से आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है, और काइटिन के अलावा इसमें फंगस की सेल वॉल में ग्लूकागन भी होता है, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि ये जो है ये सेक्सुअली भी रिप्रोड्यूस करते हैं और एसेक्सुअली भी इनका रिप्रोडक्शन होता है। तो जब हम आगे आ, वाली वीडियो में देखेंगे कि फंगस का रिप्रोडक्शन दोनों टाइप से किस तरीके से होता है, ठीक है। उसके बाद अगर हम इसके न्यूक्लियस की बात करें तो ये कैसे होते हैं, मेनली हैप्लॉइड होते हैं, ठीक है। हैप्लॉइड के साथ ये कैसे होते हैं, मल्टी न्यूक्लिएट होते हैं। पर जैसे मैंने आपको बताया था कि जो ऊमाइकोटा है उसमें क्या है, सेल्यूलोज है, वैसे ही इस इसमें न्यूक्लियाई भी कैसे होते हैं, डिप्लॉइड होते हैं, ठीक है। पर अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि बताइए है फंगस कैसे होते हैं, तो वो टिपिकली तो हैप्लॉइड होते हैं, पर कुछ उमाइकोटा एंड सम यीस्ट वो कैसे होते हैं, उनका न्यूक्लियस डिप्लॉइड होता है, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं एक्लोरोफिलस। ये हमने स्टार्टिंग में बात करी थी कि वो यूकैरियोटिक एक्लोरोफिलस होते हैं, मतलब उनमें कोई भी क्लोरोफिल पिगमेंट नहीं होता है और वो फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाते। अब ऑब्वियसली वो खाना फिर कहाँ से लेते हैं या अपना खाना कहाँ से बनाते हैं, तो वो कैसे होते हैं, कीमोहेट्रोट्रॉपिक या फिर हम उसको बोलते हैं कीमो ऑर्गेनोट्रॉपिक। इसका क्या मतलब होता है कि जो एनवायरनमेंट में ऑर्गेनिक सोर्स है कार्बन का, वहाँ से वो क्या करते हैं, अपने आ, बोलते हैं कि वो अपना एनर्जी लेते हैं और फिर उससे केमिकल रिएक्शन करके अपनी एनर्जी को उसमें डिराइव करते हैं, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि वो क्या होते हैं तो वो कीमो हेट्रोट्रॉपिक होते हैं, और अगर उसमें भी स्पेसिफिक जाया जाए तो वो कीमो ऑर्गेनोट्रॉपिक होते हैं, ठीक है। इसके बाद इनके पास क्या क्या स्टोरेज कंपाउंड्स होते हैं, है ना, तो वो trehalose, glycogen, sugar alcohols and lipids के फॉर्म में ये लोग क्या करते हैं, कंपाउंड्स को स्टोर करके रखते हैं। आप में मुझे बताइए कि प्लांट्स किस टाइप में, कौन से कंपाउंड्स में अपने फूड को स्टोर करके रखते हैं, और ह्यूमंस या बोल सकता है एनिमल्स किस फॉर्म में अपने फूड को स्टोर करके रखते हैं। तो आप इसका कमेंट में मुझे आंसर जल्दी से बताइएगा, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं कि ये किस टाइप से इनका रिलेशनशिप होता है। ये फ्री लिविंग भी होते हैं, इंटीमेट रिलेशन भी होते हैं, मतलब इसको आपको तीनों टाइप में मिलेगा, फ्री लिविंग भी मिलेगा, पैरासाइटिक रिलेशनशिप भी मिलेगा और म्यूचुअलिस्टिक रिलेशनशिप भी मिलेगा, जिसे हम सिम्बायोटिक रिलेशनशिप कहते हैं, ठीक है। तो आज हमने बात करी कि माइकोलॉजी क्या होता है और मेनली हमने बात करी General Characteristics of fungi से। अगर आपसे टू मार्क का क्वेश्चन कहीं रिटर्न में पूछा जाता है तो आप ये बहुत अच्छे से लिख सकते हैं। तो I hope आपको हमारा वीडियो पसंद भी आया होगा और बहुत ही अच्छे से समझ में भी आया होगा। फ्रेंड्स, अगर फिर भी आपको कोई भी डाउट हो, क्वेरी हो, तो आप हमें यूट्यूब पर कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ ही आप हमारे Instagram और पे, Facebook पेज को भी फॉलो कर सकते हैं, जिसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दी है। साथ ही आप हमारे Whatsapp ग्रुप और Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दी है।
फ्रेंड्स, हमारी वेबसाइट भी है tgagri.com करके, जहां पर आपको एग्रीकल्चर के सभी pdf, सभी चीज़ बहुत ही प्रॉपर मैनर में मिलेगी, तो आप एक बार वहां पर ज़रूर विजिट कीजिएगा। और साथ ही अगर आप इस pdf को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसकी लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन में दी है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को हम यहीं ख़त्म करते हैं, पर उससे पहले stay healthy and stay happy. Thank you.